रोज़ाना ऐसे ही लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स पाने के लिए हमारे CHANNEL HELPING HAND को सब्सक्राइब कीजिए। जय हिंद दोस्तों, PSTCL Punjab State Transmission Corporation Limited की तरफ से दोस्तों जो है एक एडवर्टाइजमेंट निकल के आ रहा है। यहाँ पर दोस्तों जो है 490 पोस्टों पे भर्ती होने जा रही है। वेरियस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट यहाँ पर आया हुआ है। वैकेंसी डिटेल्स की बात करें तो दोस्तों सबसे पहली पोस्ट रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर इलेक्ट्रिकल की। इसके लिए दोस्तों आपने बीई, बीटेक या बीएससी डिग्री कर रखी हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग से विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने AMIE की डिग्री ले रखी हो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में with 60% marks Institution of Engineer India Kolkata से। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है असिस्टेंट इंजीनियर सिविल की। इसकी दोस्तों जो है कुल 6 वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए दोस्तों आपने जो है बीई, बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग आपने कर रखा हो सिविल इंजीनियरिंग के अंदर विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने AMIE का कोर्स कर रखा हो with 60% marks civil engineering के अंदर इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर कोलकाता से। अगली पोस्ट दोस्तों जो है अकाउंट ऑफिसर की रहने वाली है। इसकी टोटल 7 वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए दोस्तों आपने CA, CWA या दोस्तों आपने CMA का कोर्स कर रखा हो। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है असिस्टेंट मैनेजर HR की। इसकी दोस्तों जो है 2 वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए दोस्तों आपने 2 साल का full time regular MBA degree कर रखी हो HR के अंदर, या दोस्तों आपने PG डिप्लोमा कर रखा हो HR या IR के अंदर विद 60% मार्क्स। इसके बाद दोस्तों अगली पोस्ट रहने वाली है असिस्टेंट मैनेजर IT की। इसकी दोस्तों एक वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए दोस्तों आपने बीई, बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग कर रखी हो कंप्यूटर साइंस से या दोस्तों IT से विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने एमसीए कर रखा है फुल टाइम रेगुलर और विद 60% मार्क्स, तो भी दोस्तों आप इस पोस्ट के अप्लाई कर सकते हो। या दोस्तों आपने मास्टर डिग्री कर रखी है IT में तो दोस्तों तो भी आप जो है इस पोस्ट के अप्लाई कर सकते हो। आपकी मास्टर डिग्री में विद 60% मार्क्स आपकी जो परसेंटेज बननी चाहिए। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाले हैं डिविजनल अकाउंटेंट की। इसकी दोस्तों जो है 10 वैकेंसी आई हुई है। इसके दोस्तों आपने जो है बीकॉम कर रखा हो full time regular with 60% marks, या दोस्तों आपने एमकॉम कर रखा हो full time regular with 50% marks, या दोस्तों आप जो है सीए इंटर हो, या दोस्तों आप CWA इंटर हो, या दोस्तों आप CMA इंटर हो, तो भी दोस्तों आप इस पोस्ट के अप्लाई कर सकते हो। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है जूनियर इंजीनियर सबस्टेशन की। इसकी दोस्तों जो है 200 वैकेंसी आई हुई है। इसके लिए दोस्तों आपने जो है फुल टाइम रेगुलर 3 साल का या दोस्तों 4 साल का डिप्लोमा कर रखा हो इलेक्ट्रिकल ट्रेड से विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने जो है बीई, बीटेक या दोस्तों बीएससी इंजीनियरिंग कर रखी है इलेक्ट्रिकल ट्रेड से विद 50% मार्क्स, तो भी दोस्तों आप इस पोस्ट के अप्लाई कर सकते हो। या दोस्तों आपने Institution of Engineers India Kolkata से AMIE का कोर्स कर रखा हो विद 50% मार्क्स इलेक्ट्रिकल ट्रेड से, तो भी दोस्तों आप इस पोस्ट के अप्लाई कर पाओगे। इसके बाद दोस्तों अगली पोस्ट है जेई सिविल की। इसकी दोस्तों 15 वैकेंसी आई हुई है। इसके दोस्तों आपने 3 साल का या 4 साल का फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा कर रखा हो सिविल इंजीनियरिंग के अंदर विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने बीई, बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग कर रखी हो सिविल इंजीनियरिंग में विद 50% मार्क्स, या दोस्तों आपने Institution of Engineers India Kolkata से AMIE का कोर्स कर रखा हो सिविल इंजीनियरिंग में विद 50% मार्क्स। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है जूनियर इंजीनियर कम्युनिकेशन की। इसकी दोस्तों 11 वैकेंसी है। इसके दोस्तों आपने फुल टाइम रेगुलर 3 साल का या 4 साल का डिप्लोमा कर रखा हो इलेक्ट्रॉनिक्स में या दोस्तों टेलीकम्युनिकेशन के अंदर विद 60% मार्क्स, या दोस्तों आपने बीई, बीटेक या बीएससी इंजीनियरिंग कर रखी हो, इलेक्ट्रॉनिक्स या टेलीकम्युनिकेशन के अंदर विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स, या दोस्तों आपने जो है institution of engineers India Kolkata से ए एम आई ई का कोर्स कर रखा हो with fifty percent marks electronics या टेलीकम्युनिकेशन के अंदर। इसके बाद दोस्तों है टेलीफोन मैकेनिक की, इसकी दोस्तों पंद्रह वैकेंसी है। इसके लिए दोस्तों आपने जो है तीन साल का या चार साल का फुल टाइम रेगुलर डिप्लोमा कर रखा हो इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन के अंदर विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है लोअर डिवीजन क्लर्क टाइपिस्ट की। इसकी दोस्तों जो है एक सौ चालीस वैकेंसी आई हुई है। इसके दोस्तों आपने जो है ग्रेजुएट होने चाहिए विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स। साथ ही दोस्तों आपने एक सौ बीस घंटे का कंप्यूटर का कोई कोर्स कर रखा हो। इसके साथ साथ दोस्तों आपने up to matric level Punjabi भाषा आपने पढ़ रखी हो। अगली पोस्ट दोस्तों रहने वाली है लोअर डिवीजन क्लर्क अकाउंट्स की। इसकी दोस्तों जो है चालीस वैकेंसी आई हुई है। इसके दोस्तों आपने बीकॉम कर रखा हो विद फिफ्टी परसेंट मार्क्स। साथ ही दोस्तों आपने एक सौ बीस घंटे का कोई कंप्यूटर कोर्स आपने कर रखा हो। इसके साथ साथ दोस्तों आपने up to matric level Punjabi भाषा आपने पढ़ रखी हो। यदि दोस्तों आप इन सब पोस्टों के लिए अप्लाई करना चाहते हो दोस्तों आपको जो है पंजाबी भाषा की नॉलेज होनी चाहिए। दोस्तों आपने जो है up to matric level Punjabi भाषा पढ़ रखी हो। एज लिमिट की बात करें तो दोस्तों assistant engineer electrical, assistant engineer civil, account officer, assistant manager HR और दोस्तों असिस्टेंट मैनेजर आईटी के लिए बीस से लेकर सैंतीस साल उम्र रखी गई है। बाकी सभी पोस्टों के लिए दोस्तों जो है अठारह साल से लेकर सैंतीस साल तक आप जो है अप्लाई कर पाओगे। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो दोस्तों जिन कैंडिडेट्स के पास पंजाब का डोमिसाइल होगा दोस्तों उन्हें ही एज रिलैक्सेशन मिलने वाली है। एस सी और एस टी और बैकवर्ड क्लास को दोस्तों जो है पाँच साल की और दोस्तों पीएच कैंडिडेट को दस साल की एज रिलैक्सेशन इसके अंदर दी जाने वाली है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो दोस्तों हर एक पोस्ट के लिए दोस्तों जो है सौ नंबर का एक पेपर होने वाला है, उसी के बिहाफ पर दोस्तों आपका सिलेक्शन किया जाएगा। दोस्तों इसके अंदर कोई भी इंटरव्यू नहीं रखा गया है। दोस्तों आपका जो पेपर होगा एमसीक्यू टाइप का आपका पेपर होगा, दो घंटे आपको मिलेंगे। हर एक क्वेश्चन जो दोस्तों एक नंबर का है, हर एक हर एक गलत क्वेश्चन पे दोस्तों आपके जो है zero point two five marks जो आपके काटे जाएंगे। सौ नंबर का आपका पेपर होने वाला है और दोस्तों आपके सौ क्वेश्चन इसके अंदर आने वाले हैं। यदि दोस्तों हम लोअर डिवीजन क्लर्क टाइपिस्ट का एग्जाम छोड़ दे तो दोस्तों बाकी सभी पोस्टों के लिए दोस्तों सेम पैटर्न रहने वाला है, जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पे देख सकते हो। लोअर डिवीजन क्लर्क टाइपिस्ट का एग्जाम यदि छोड़ दे तो सभी पोस्टों के लिए दोस्तों जो है साठ नंबर के क्वेश्चन आएंगे आपकी एसेंशियल एजुकेशन क्वालिफिकेशन से। दोस्तों आपसे जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है उसी से दोस्तों जो है आपके साठ नंबर के क्वेश्चन बनने वाले हैं। बाकी दोस्तों जो चालीस नंबर के क्वेश्चन है जनरल नॉलेज और अवेयरनेस से, रीजनिंग और न्यूमेरिकल एबिलिटी से और दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज से बनने वाले हैं। दोस्तों आपके जो पेपर आएंगे इंग्लिश लैंग्वेज में आने वाले हैं। हाँ, आपको जो है दोस्तों इंग्लिश लैंग्वेज में दोस्तों जो है आपको क्वेश्चन पेपर अटेम्प्ट करने पड़ेंगे। सिर्फ दोस्तों जो टेलीफोन मैकेनिक है दोस्तों इसका पेपर बाइलिंगुअल होने वाला है, मतलब कि दोस्तों आपको जो टेलीफोन मैकेनिक का जो पेपर है इंग्लिश और पंजाबी में मिलने वाला है। और दोस्तों लोअर डिवीजन का टाइपिस्ट की बात करें तो दोस्तों बीस नंबर का आएगा static plus current affairs plus general knowledge, दस नंबर का आएगा दोस्तों कंप्यूटर और दोस्तों पच्चीस नंबर का आएगा लॉजिकल रीजनिंग और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और पच्चीस नंबर का आएगा दोस्तों न्यूमेरिकल एप्टीट्यूड और दोस्तों बीस नंबर की आएगी जनरल इंग्लिश। दोस्तों जो पेपर का मोड होगा इंग्लिश लैंग्वेज रहने वाला है।
दोस्तों इस टेस्ट के बिहाफ पर ही दोस्तों आपकी मेरिट लिस्ट तैयार होने वाली है। दोस्तों आपका ये जो टेस्ट है जून या जुलाई 2021 में टेंटेटिव डेट रखी गई है। notification के अंदर ही दोस्तों उन्होंने मेंशन कर रखा है टेंटेटिव डेट जून और जुलाई 2021 में आपका ये टेस्ट होने वाला है। दोस्तों आप जो दोस्तों यहाँ से स्क्रीन पॉज करके चेक कर सकते हो कैटेगरी वाइज दोस्तों यहाँ पर इन्होंने जो है एप्लीकेशन फ़ीस दे रखी है। दोस्तों आप कैटेगरी वाइज यहाँ से चेक कर सकते हो कि दोस्तों आपकी कितनी एप्लीकेशन फ़ीस लगने वाली है। दोस्तों इन्होंने जो है ईमेल और दोस्तों फ़ोन नंबर यहाँ पर दे रखा है। दोस्तों आप यहाँ से जो दोस्तों आप इनको यदि आपको कोई क्वेश्चन है, डाउट है, क्वेरी, तो दोस्तों आप यहाँ पर फ़ोन करके या ईमेल करके आप अपनी क्वेरी पूछ सकते हो। दोस्तों notification के अंदर ही ये फॉर्मेट दिया गया है। दोस्तों आप इससे चेक कर पाओगे किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसी है, मेल की कितनी वैकेंसी है, फीमेल की कितनी वैकेंसी है, कहाँ पर कितनी पोस्ट है, वो सब डिटेल दोस्तों इसके अंदर दी हुई है। दोस्तों मैंने इसका लिंक जो दोस्तों मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। यदि दोस्तों आपका कोई क्वेश्चन है, डाउट है, क्वेरी है तो comment बॉक्स में पूछ सकते हो। दोस्तों आप जो है सत्रह मई तक इन पोस्ट के अप्लाई कर पाओगे। दोस्तों रोजाना ऐसे अपडेट्स पाने के लिए हमारे CHANNEL HELPING HAND को सब्सक्राइब कीजिए।